नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज उनतीस वर्ष की महिला के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका क्वेश्चन इस प्रकार है, वर्तमान समय में ये जॉब में है, आगे की ज़िंदगी के विषय में जानना चाहती हैं, फाइनेंशियल, मैरिज, करियर ओरिएंटेड और सबसे महत्वपूर्ण इनको फाइनेंशियल कंडीशन के विषय में जानना है। मतलब आगे कितना कुछ पैसा ये कमा पाएंगी, ज़िंदगी पर क्या कुछ कर पाएंगी, प्रॉपर्टीज़ के कैसे योग हैं और हथेली पर क्या पॉजिटिव नेगेटिव अवस्थाएं हैं, इन सारे विषयों पर इनको जानना है स्पष्टता के साथ। तो मैं जहां तक संभव प्रयास करूंगा कि आपको स्पष्टता के साथ जानकारी मिले। तो आज की वीडियो बड़ी ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि यहां पर से मैं कुछ ऐसे साइंस के विषय में बताना चाहता हूं, या कह लो ऐसी अवस्था के विषय में हम चर्चा करना चाहते हैं जो हो सकता है बहुत से लोगों के हाथ पर हो, लेकिन वो इस प्रकार के कंफ्यूजन्स में या डर में जी रहे हों। अब कोई भी रेखा अगर टूटी हुई हो तो आपको कैसा फील होता है, सुनने में कैसा लगता है? बड़ा अटपटा सा लगता है। भगवान ना करे किसी का हो, कोई भी रेखा किसी की टूटी हो ऐसा भगवान ना करे हो, ये आपके मन में चलता है। लेकिन कभी-कभी क्या होता है, वो रेखाएं जो टूटी हुई रहती हैं, जितना आप उसका साइड इफेक्ट सोच के रखते हैं ना, उतना साइड इफेक्ट देखने को जिंदगी पर नहीं मिलता है। अब समझो चीज़ों को। मान लिया जाए अगर आपकी जीवन रेखा टूटी है तो बहुत केसेस में ऐसा होता है कि वो अवस्था पॉजिटिव भी हो जाती है। अब मैं आगे समझाऊंगा कैसे। अगर आपकी जीवन रेखा ऐसे टूटी है, ये जीवन रेखा का ब्रांच है और यहां पर से ये ऐसे करके चली गई, तो एक ऑब्वियसली टूटी हुई है। आपके मन में ये फील हो सकता है कि ये तो टूटी हुई है, ये तो मेरे तकलीफ दे है, और किसी ने इस गर्म लोहे पर मार दिया हथौड़ा, किसी ने आपको कह दिया ये तो बड़ी तकलीफ देह अवस्था है। लेकिन ऐसा कुछ नहीं होता, ये प्रोग्रेस लाइन है आपकी, ये समय में जिंदगी बदल जाती है, जिंदगी बदल जाती है। तो ये पॉजिटिव अवस्थाएं थी। तो इसीलिए हमेशा घबराना नहीं है, पहले चीज़ों को समझने का प्रयास करना है। तो आज हम बात कर रहे हैं मस्तिष्क रेखा के विषय में कि कैसी मस्तिष्क रेखा आपको साइड इफेक्ट देती है, क्योंकि इस हाथ पर निसंदेह टूटा हुआ मस्तिष्क रेखा दिख रहा है, निसंदेह। तो इनकी जिंदगी पर क्या परेशानी आ सकती है, और अगर आपके किसी के हाथ पर है तो उनके जिंदगी पर कैसे हम एनालिसिस करें, इसको कैसे हम जज करें कि ये समस्या ही देगी या फिर ये कोई समस्या नहीं देगी। तो आज समझिएगा बहुत ही स्पष्टता के साथ।
ये इनकी मस्तिष्क रेखा है, ये वाली, और यहाँ पर से देखो ये गई है। तो यहाँ पर से क्या हुआ है ना, ये पार्टिकुलरली जो ये वाला एज है ना, इस बीच में हल्की सी बनी है, हल्की सी, तो थोड़ा रिकवर कर रही है, लेकिन ये जो पार्टिकुलर एज है ये आपके लिए बहुत ज़्यादा तकलीफ देह होने वाला है, बहुत ज़्यादा टेंशन भरा होने वाला है। अगर उस समय तक ये बन जाए तो फिर टेंशन नहीं होगा। अगर किसी भी जातक की मस्तिष्क रेखा ऐसे टूटी हो ना, बीच में अगर जितना भी गैप दिखे आपको, अगर मस्तिष्क रेखा एक ब्रांच ये है, एक ब्रांच यहाँ पर आ गई, इस बीच में अगर तीन साल का गैप है तो वो तीन साल आपके लिए बहुत तकलीफ भरा रहेगा। अगर इस बीच में दो साल का गैप है तो वो दो साल आपके लिए तकलीफ देह रहेगा। अगर एक साल का गैप है तो एक साल आपके लिए तकलीफ देह रहेगा। तो टूटा होना हम गैप को लेके ही कहीं ना कहीं उसके फल को एनालिसिस करते हैं या फिर देखते हैं या फिर कहते हैं। अगर गैप नहीं होगा, जैसे ऐसे रेखा अगर बन जाए जो कि ये भी टूटी हुई है, लेकिन ये साइड इफेक्ट नहीं देगी उतना ज़्यादा, ये उतना ज़्यादा परेशान आपको नहीं करेगा, ये कंफर्म है, ये हंड्रेड परसेंट है, ये आप एकदम समझ लो, ये उतना ज़्यादा आपको परेशान नहीं करेगी। अगर, अगर हम बात कर ले ऐसी वाली अवस्था हो जाए यब, तो ये आपको परेशान करेगी। लेकिन यहाँ पर हम टूटा हुआ अवस्था का बात कर रहे थे, यहाँ पर हम टूटी हुई अवस्था का बात कर रहे थे, तो टूटी हुई अवस्था में कभी भी हम काउंट करेंगे तो इस बीच के गैप को करेंगे, ऐसे वाले अवस्था को नहीं करेंगे। इसके साइड इफेक्ट उतने ज़्यादा नहीं आते। हाँ, थोड़ी सी अनबन रहती है, परेशानी रहती है, मानसिक दबाव रहता है, इसके अलावा कुछ भी नहीं होता। लेकिन इनके हाथ पर जो अवस्था बन रही है ना, मुझे एक साल तो बहुत तकलीफ दे दिख रहा है। अगर इस एज को मैं बताऊं तो 42 से 44 के बीच का एज, अगर उस समय तक ये ओवरलैप कर जाए या फिर कह लो बन जाए तो फिर साइड इफेक्ट नहीं आएंगे। लेकिन फिलहाल के जो अवस्थाएं हैं उसके अनुसार अगर हम बात करें तो ये बहुत ज़्यादा ही तकलीफ देह है। अगर ऐसी होगी तभी टेंशन में रहना, क्योंकि तब तो आपको टेंशन लेना भी चाहिए। अगर ऐसी नहीं होगी तो चिंता में रहना भी मत, जैसा मैंने अभी आपको समझाया। तो यहाँ पर से मैं कुछ रेमेडीज़ कर दूंगा, जैसे कि इनका बहुत ही अच्छा समय था हाथ दिखाने का, तो मैं इसके एवज में जो जो उपाय मुझे समझ में आएंगे, जो करना चाहिए, बेसिकली कुछ मैं चर्चा भी कर देता हूँ, जैसे अपने माइंड को शांत रखें, और कुछ और अवस्थाएं होती हैं वो इनके हाथ के हिसाब से जो सुटेबल रहेगा वो मैं इनको पर्सनली दे देंगे। तो यहाँ पर से ये चीज़ करने की आवश्यकता है। बाकी मन को शांत रहे, शांत रखे। अगर किसी भी जातक की मस्तिष्क रेखा टूटी है और उसका आयु बस आने ही वाला है तो बहुत ज़रूरी है कि वो अपने मानसिक स्थिति को ठीक तरीके से रखे, मतलब सुधार करके रखे, बहुत एग्रेसिव ना हो जाए, बहुत विचलित ना हो जाए, बहुत परेशान ना हो जाए, और छोटी बात पर ऐसे लोगों को गुस्सा आ सकता है वो ना आए। तो इन सब बातों का आपको ध्यान देना, ये भी एक उपाय है।
तो ये इनकी नेगेटिव अवस्था थी जिस अवस्था को हमें समझाना था। अभी इनके पॉजिटिव चीज़ों को देखेंगे, फिर इनके नेगेटिव चीज़ों को देखेंगे जो और रेस्ट बच गया है, और तीसरे इनके क्वेश्चंस पर चलेंगे, चौथे इनके तले का विश्लेषण करेंगे। तो पॉजिटिविटी की अगर हम बात कर लें तो अच्छी जीवन रेखा, ये खुशी की बात है। ये जो प्रॉब्लम्स है ना, ये एक आध साल का प्रॉब्लम है, लेकिन उस एज में कहीं ना कहीं लाइफ लाइन आपको सपोर्ट कर रही है, तो अच्छी लाइफ लाइन है। यहीं पर से कुछ प्रगति के योग हल्के हल्के से बने हैं, तो ये भी प्रगति के ही अवस्था है। बाकी यहाँ तक मस्तिष्क रेखा तो अच्छी ही है, यहाँ पर से थोड़ी गड़बड़ हुई है। हार्ट लाइन अच्छी है, दिल के बहुत स्ट्रांग है। एक सूर्य रेखा है, आगे भी यहाँ तक बढ़ रही है। तो इसका सीधा मतलब होता है ऐसे व्यक्ति क्लर्क तक ही जाते हैं, इसके ऊपर जाने में समस्या, मतलब ये लोग क्लर्कियल पद तक रहते हैं, अधिकारी नहीं बन सकते। जैसी अवस्था वर्तमान में मुझे दिख रही है। हाँ, प्रमोशनल पोस्ट मिल जाए वो एक अलग बात है, लेकिन तुरंत अधिकारी बनने में समस्या होती है। फिर एक पॉजिटिव अवस्था में आपकी अच्छी भाग्य रेखा है, जो कहीं ना कहीं आपकी अभी मुझे पैंतालीस छियालीस तक तो दिखी, यहाँ पचास तक मान लो आप, उसके बाद थोड़ी समस्या हल्की हल्की बन रही है, बन जाएगी। अभी उनतीस वर्ष की ही आयु है, बनती भी है, बहुत से हथेली पर देखा ये बनती हुई भी देखी गई है। इसके उपरांत प्लैनेट्स ठीक ठाक है, शुक्र मंगल बृहस्पति भी ठीक है, और सैटर्न और सन मरकरी भी अच्छा है, मंगल दोनों मंगल इवन चंद्रमा, सारे ही प्लैनेट्स आपके अच्छे कंडीशन में। चंद्र पर ये कुछ चीज़ें मुझे दिखी थी यहाँ पर से, ये हल्की हल्की से ऐसे करके लाइन ऐसे, ऐसा तो मुझे कुछ बहुत स्ट्रांग फील नहीं हुआ, लेकिन यहाँ पर से मुझे ऐसा लग रहा था। चलिए इसके कोई साइड इफेक्ट नहीं आएंगे। अगर ऐसी अवस्था हुई, मुझे तो फोटोज़ में बहुत क्लियर नहीं दिख रहा, अगर ऐसी कुछ अवस्था हुई ना तो ये बेसिकली यात्राओं को ही दर्शाता है, इसके अलावा इसके और कोई इफेक्ट ज़िंदगी पर नहीं होते हैं। तो यहाँ पर से ये चीज़ समझ लिया आपने, पॉजिटिव चीज़। अभी हम कुछ नेगेटिव चीज़ों पर विचार करेंगे। तो पहले नेगेटिविटी और बहुत स्पष्ट मुझे दिखी, ये तो दिखी गई। अब दूसरी नेगेटिविटी बृहस्पति में यहाँ पर से दबाव है, प्रॉब्लम्स, और इनके क्वेश्चंस थे वैवाहिक जीवन को लेके। मैंने तो स्पष्ट ही कह दिया विवाह तो आपकी हुई ही नहीं होगी, बिना पूछे मैंने कह दिया, क्योंकि एक तो बृहस्पति में प्रॉब्लम्स थी और दूसरी प्रॉब्लम्स थी यहाँ पर। इनकी विवाह रेखा बड़ी लेट जा रही है, इस अवस्था में बत्तीस तैंतीस साल या चौंतीस भी हो सकता है, ये तो बत्तीस से पैंतीस का मानिए, लेकिन बृहस्पति में गड़बड़ी की वजह से थोड़ी और विलंब हो सकती है। तो इस एवज में कुछ रेमेडीज़ है जो आपको लगन तेज करने के लिए करने की आवश्यकता भी है, वो मैं आपको पर्सनली बता दूंगा। तो इससे क्या होगा ना, ये उपाय करने से जैसे आपका लगन थोड़ा लेट दिख रहा है हमें, थोड़ी विलंब से दिख रही है, तो वो बृहस्पति को सपोर्ट करेगी तो जल्दी हो जाएगी। तो अभी आपका मैरिज ज़िंदगी तो शुरू ही शुरू ही नहीं हुआ है, अभी तो आपकी मैरिज लाइफ स्टार्ट ही नहीं हुई है, तो उस विषय पर तो हम टिप्पणी अभी करेंगे भी नहीं, उचित भी नहीं रहेगा। लेकिन इतना ज़रूर बता सकते हैं कि आपको शादी बहुत ही स्पष्टता के साथ करनी है, आपको शादी अगले से भी सारी चीज़ें क्लियर करके करनी है, कुंडली वुंडली मिला के करनी है, स्थितियाँ परिस्थितियाँ को देख के करना है। शुक्र बढ़िया है, शादी के बाद की ज़िंदगी अच्छी ही रहती है, पति पक्ष से धन लाभ के योग है। मेन टेंशन शादी होने के समय ही है, उसके बाद ज़िंदगी स्मूथ ही रहेगा आपका।
उसके बाद का क्वेश्चन था फाइनेंशियली कितना स्ट्रांग बन पाऊँगी। ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन है और इसका आंसर भी हम बहुत ही अच्छे तरीके से करना चाहेंगे ताकि आपको भी कोई प्रकार का टेंशन ना हो। यहाँ पर से देखिए एक बहुत ही अच्छी भाग्य रेखा तो नहीं है, लेकिन भाग्य रेखा ज़रूर आपके हाथ पर दिख रही है हमें। मेरे बातों से मतलब को समझिए, एक बहुत ही अच्छी भाग्य रेखा नहीं है लेकिन भाग्य रेखा ज़रूर है। मतलब आप अपने ज़िंदगी पर पैसे कमाओगी, धीरे धीरे करके जमा करोगी, धीरे धीरे करके अपनी इच्छाओं की पूर्ति करोगी, बहुत करोड़ों अरबोपति के योग नहीं है। उसके बाद कुछ प्रोग्रेस लाइन है तो पॉजिटिविटी ही है, जहां पर से आपकी ज़िंदगी पॉजिटिव में ही रहेगी, पॉजिटिव संदर्भ में ही चीज़ें मुझे दिख रही हैं, स्पष्ट रूप से दिख रही हैं, जहां पर से धीरे धीरे करके जमा कर पाओगे, अपनी इच्छाओं की पूर्ति कर पाओगी। लेकिन सडनली कोई इनकम के योग नहीं है, सडनली एकदम करोड़ोपति अरबोपति बनने के योग नहीं है और करोड़पति बनने के योग भी नहीं है बेसिकली। हाँ, धीरे धीरे जमा करते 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 एक आयु ऐसा भी आएगा जब जो आपकी ज़िंदगी के लास्ट की होगी, जहाँ जिसको हम उस समय हम करोड़पति आपको मान लेंगे, लेकिन बेसिकली उसको हम करोड़पति एग्जैक्टली में नहीं कहते। हम करोड़पति उसको कहते हैं जिसके अंदर हमेशा दम हो कि वो करोड़ रुपए खर्च कर सके, हमेशा उसको ही हम मानते हैं। बाकी सबकी मानसिकता अलग अलग है। चल अचल संपत्ति को लेकर करोड़ों की तो आपकी भी हो सकती है, लेकिन अकाउंट में करोड़ रहने चाहिए। मैं तो उसी को करोड़पति मानता हूँ भाई साहब, मैं तो उसी को मानता हूँ। अगर ऐसे चल अचल संपत्ति की बात करेंगे तो बहुत ऐसे लोग हैं जो आपको करोड़ों के मालिक मिल जाएंगे, लेकिन फिर करोड़पति कहने में उनको मज़ा क्या आएगा? करोड़पति कहने में तो उनको मज़ा आएगा ना कि हाँ मेरे में ताकत है, मैं एक करोड़ खर्चा कर रहा हूँ, हाँ मेरे में ताकत है, मैं दो करोड़ खर्चा कर रहा हूँ। मैं तो उसी को मानता हूँ, सीधी बात है। तो यहाँ पर से चीज़ें आपने समझ लिया, तो फाइनेंशियली आप मध्यम स्तरीय रहेंगी, आराम से रहेंगी। उसके बाद का क्वेश्चन था आगे की ज़िंदगी, तो हम जीवन रेखा को पूर्णतः कवर कर देते हैं। आप चीज़ों को खुद भी देख पाएंगे, समझ पाएंगे, और आपकी विगत ज़िंदगी, विगत पिछले कुछ ज़िंदगी कैसी बीती है उसको भी देख पाएंगे, और आने वाला समय आपका कैसा रहेगा उसको भी देख पाएंगे आप। तो सबसे पहले चीज़ मैंने कहा था डिग्री पूरे करने के योग थे, कुछ प्रोग्रेस लाइन थी तो थोड़े स्ट्रगल ज़िंदगी पर रहते, प्रारंभिक समय में रहती है, थोड़ी ही रहती है। बाकी इंडिपेंडेंसी बहुत जल्दी आ गई आपके तकरीबन बारह तेरह वर्ष में। एक दिक्कतें चौदह वर्ष में थी, फिर एक दिक्कतें आपकी सोलह वर्ष में थी, वहाँ पर से एक तरक्की आपकी उन्नीसवें में थी, एक तरक्की आपकी इक्कीसवें में थी, एक चौबीसवें में थी, एक कहीं ना कहीं आपके अट्ठाईसवें उनतीसवें में थी, एक इकतीसवें वर्ष की आयु में थी, एक बत्तीसवें तैंतीसवें है, एक चौंतीस में हल्की हल्की पॉजिटिव चीज़ है। मतलब ये पीरियड आपका अच्छा रहेगा, अपॉर्चुनिटी मिलेगी ज़िंदगी पर, स्मूथ ज़िंदगी कटेगी। चौंतीसवें में फिर एक तकरीबन आपके चालीसवें साढ़े के राउंड है, चालीस के बाद जीवन रेखा स्मूथ है, एक तरह के तैंतालीसवें वर्ष में फिर जीवन रेखा बड़ी स्मूथ है। यहाँ पर से यहाँ तक तो आपकी जीवन रेखा जरूर आ रही है, आप मान के चल लो सिक्सटी एट ईयर्स तक, सिक्सटी एट टू सेवेंटी तक, उसके बाद भी बन ही रही है। दीर्घायु सेंस में ही चीज़ों को हम लेंगे और लाइफ लाइन अच्छी है, और आयु को लेकर विशेष टिप्पणी हम करते भी नहीं है, और वो करना भी उचित नहीं रहता है, वो करना भी नहीं चाहिए। लेकिन जैसी अवस्थाएं हैं और मंगल रेखा कवर अप कर रही है, साफ सुथरा हथेली है, व्यक्ति लंबा ही बचते हैं, लंबा ही बचने का हम कहीं ना कहीं आश्वासन लोगों को देते हैं और देना भी चाहिए।
ये बन भी जाएगी, ये आने वाले समय में बन सकती है, नहीं भी बनती है तो मंगल रेखा ने कवर किया है, बाकी आगे आपकी भाग्य रेखा ज़रूर मुझे दिख रही है आपके हाथ पर। तो ये इनकी पॉजिटिव, नेगेटिव और इनके प्रश्न थे। अभी इनके हथेली का आप जनरल एनालिसिस करेंगे, चीज़ों को स्पष्ट रूप से क्लियर करेंगे। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, देखे, सीखे, समझे। ये आ गया इनका स्क्वायर स्पा। मध्यम एज के बाद ऐसे जातक सफलता को पाते हैं, बड़े महत्वाकांक्षी होते हैं, ज़िंदगी पर कुछ करना है इसके लिए हमेशा ही प्रेरित रहते हैं और कुछ करके बेसिकली ये लोग दिखा भी देते हैं। इनकी बहुत ही अर्ली एज में नौकरी लग गई, इक्कीस बाईस साल की आयु में। मैंने क्लियरली कह दिया था इक्कीस से तेईस के बीच योग थे, चूँकि प्रोग्रेस लाइन अच्छी थी हाथ पर और भाग्य रेखा उस समय बहुत अच्छी चली थी, तो यहाँ तो होना ही था। और इनकी महत्वाकांक्षी ही था ना जो इनको इतना जल्दी नौकरी दे दिया, इनकी इच्छाएं ही थी, इनका डेडिकेशन ही था और ये स्क्वायरिस पाम वाले व्यक्ति के साथ जरूर होता है। बाकी सारे प्लान्स अच्छे कंडीशन में, साठ परसेंट राज्यों का फल है, ज़िंदगी काफ़ी अच्छी बीतती है, मेहनत तो करना पड़ता है चूँकि बहुत गद्देदार नहीं है, थोड़ी हार्ड है। यहाँ पर से जातक को प्रयास, परिश्रम, शारीरिक परिश्रम, मेंटली परिश्रम ये तो करना पड़ता है। ज़्यादातर केसेस में शारीरिक परिश्रम ही देखा जाता है, फिजिकली एक्सरसाइज जैसे आपका हो जाए ऐसे वाली बात है, मतलब ऐसे लोग को शारीरिक श्रम करना पड़ता है। तो यहाँ पर से ये एक मेहनत का हथेली है जहाँ पर से जातक को हमेशा ही हार्ड वर्क करना पड़ेगा, लेबर करना पड़ेगा। उसके बाद गुलाबी हथेली धन को अट्रैक्ट करती है, मूलतः धन की आगमन जिंदगी पर अच्छी रहती है, पैसे की दिक्कत नहीं होती। और इन काफ़ी अर्ली एज से जॉब कर रही हैं तो उसका मतलब भी तो यही है ना कि धन की दिक्कत नहीं हो रही। फिर चलिए आपके आगे, ज़बरदस्त थंब है, ज़बरदस्त व्यक्तित्व का परिचय कराता है। ऐसे जातक शानदार व्यक्तित्व के होते हैं, शानदार पर्सनैलिटी होती है, झुकने वाली पर्सनैलिटी नहीं होती, गलत करने वाली पर्सनैलिटी नहीं होती। ज़बरदस्त थंब है, इच्छा शक्ति बहुत अच्छी है। दो लाइन्स है अपने लाइफ पर जो भी अपने दम पर है, डिजायर्स के बड़े उम्दा योग है। सेकंड फ्रेंच का कम बड़ा होना मतलब क्लर्कियल पद, अधिकारी पद बनने में बहुत समय लग जाता है या मिलने में बहुत समय लग जाता है, लेकिन डिजायरेबल तो है, कुछ ना कुछ तो करना ही चाहती है, बड़ा वो करेंगे भी। ज़बरदस्त थंब है, ज़बरदस्त व्यक्तित्व का परिचय करा रहा है, झुकने वाली पर्सनैलिटी बिल्कुल भी नहीं है आपके, बिल्कुल भी नहीं। थंब काफ़ी अच्छा है। बाकी समझदारी के लोग काफ़ी अच्छी, ऐसे जातक बहुत समझदार है, अपने ज़िंदगी को समझदारी के तहत जीते और जीना भी पसंद करते हैं, ये कंप्लीट है। बाकी देखिए फिंगर पर कई लाइन से इंसान अच्छे हैं दिल के, दिल में किसी के प्रति कोई गलत भावना नहीं रखते, फिंगर के बीच में गैप है, थोड़े खर्चीले प्रवृत्ति के होते हैं, पैसे खर्च होते हैं, थोड़े इंट्रोवर्ट भी हैं, सबसे घुलना मिलना पसंद नहीं है। बाकी ये थोड़ा आपका बृहस्पति फिंगर छोटा सन का बड़ा तो हिम्मती है, कोई ना कोई टैलेंट आपके अंदर जो डेवलप करेगा जिससे आप धन अर्जन करो, चूँकि सैटर्न और सन फिंगर के अटैचमेंट है तो ये यही चीज़ों को दर्शाती है। बाकी आपकी बुध फिंगर बड़ी है, फर्स्ट फैलेंज के ऊपर जा रही है, कम्युनिकेशन स्किल वाइज प्रबल, ऐसे जातक अपनी बातों को दूसरे के समक्ष रख पाते हैं, समझा पाते हैं। बुध फिंगर आपके इंटेलिजेंस को भी दर्शाता है। जिस भी जातक का बुध फिंगर अच्छा होता है ना, उससे कोई बातें आप समझ भी सकते हो और उसको कोई बातें समझा भी सकते हो। तो दोनों ही केस में ये यूजलेस साबित, यूजफुल साबित होता है। और जिनका बुध फिंगर छोटा रहता है ना, वो आपकी बातें जल्दी नहीं समझते, उनके अपने ही कंसेप्ट होते हैं। अब कुछ एक आध आधा अगर अपवाद निकल जाए तो वो एक अलग बात है, लेकिन उनके अपने ही कंसेप्ट होते हैं, आपको उनके हिसाब से ही चलना पड़ेगा। बाकी आपके सारे फिंगर लंबे खड़े हैं, जहाँ पर से ये अच्छी क्रिएटिव, क्रिएटिवनेस को दर्शाती है। ऐसे जातक बहुत क्रिएटिव, बहुत अच्छे क्रिएटिव पर्सन होते हैं, बहुत अच्छी मानसिकता होती है, बहुत समझदार मानसिकता होती है, बहुत लॉजिकल व्यक्ति होते हैं। अभी आपके प्लैनेट्स पर हम चलेंगे तो जुपिटर, जुपिटर शुरुआती दौर से थोड़ी खराब तो रही है, जहां पर से ये कुछ परेशानियों को दर्शाती है पारिवारिक संदर्भ में, वैवाहिक जीवन के संदर्भ में, विवाह विलंब से होना इस संदर्भ में, वैवाहिक जीवन में कुछ अनबन रहना इस संदर्भ में, अगर कुछ विवाह पहले हो भी जाए तो इस केस में प्रॉब्लम्स आती ही आती हैं। बाकी बृहस्पति आपकी तीस वर्षों के बाद अच्छी है, जहाँ पर से चीज़ें मुझे ठीक दिख रही हैं। कुछ एक स्क्वायर बन रहा है फिलहाल तो बहुत कंप्लीट नहीं हुआ, जब ये बनेगा इसके अच्छे फल मिलेंगे। परोपकारी लाइन्स है, परोपकार के अच्छे योग है, ऐसे ज़्यादा दूसरे की मदद करने के लिए हमेशा ही तत्पर रहते हैं। बृहस्पति अच्छा आगे कार्य क्षेत्र को जरूर बढ़ा पाएंगे। यहाँ से दबाव है, व्यक्ति मेहनती है। कुछ एक आधा भाग्य रेखा मुझे दिख रही है जो बन रही है। एक सरकारी क्षेत्र से धन लाभ के योग को भी दर्शा रहे थे, वो तो हुआ ही होगा। बाकी ज़बरदस्त आपकी भाग्य रेखा जो ज़िंदगी के लास्ट तक बन रही है फिलहाल, जहाँ पर से इसका लाइफ के एंड तक अच्छा फल मिलते हुए नजर आ रहा है हमें। लाइन ऑफ एजुकेशन ठीक है, बेसिक नॉलेज काफ़ी अच्छा होता है आपका। बाकी एक बहुत ही अच्छा सूर्य रेखा आगे यहाँ हार्ट लाइन तक आई। जब भी किसी जातक की सूर्य रेखा हार्ट लाइन पे आ जाए तो एक ही बात समझना कि आपको अधिकारी बनने के लिए और मेहनत करना पड़ेगा, आपका मेहनत कम रह गया है। मतलब आपकी सूर्य रेखा यहाँ पर आई तो ऐसे लोग को मैक्सिमम केसेस में क्लर्क लेवल तक ही देखा गया है। बहुत ही कम केसेस में ऐसे जातकों को अधिकारी बनते देखा गया, इवन केस ही नहीं है। इसका मतलब ही यही होता है कि ऐसे जातक अपने ज़िंदगी पर क्लर्कियल पद तक जाते हैं, मतलब एक मध्यम स्तरीय सक्सेस को पाते हैं। बाकी एक और सूर्य रेखा कम मेहनत में बेनिफिट को दर्शा रही है, कुछ एक आपके टैलेंटेड होने का परिचय भी करा रही है, कुछ एक प्रॉपर्टी के योग बन रहे हैं, फिलहाल अभी कंप्लीट नहीं हुए, बढ़ेंगे तभी इसके रिगार्डिंग प्रॉपर्टी के योग को दर्शाती है। हालांकि मंगल अच्छा है तो प्रॉपर्टी ऐसे लोग बना ही लेते हैं एक आध आधा। बाकी ज़बरदस्त सन मरकरी है, बुद्धि विवेक से कार्य करने वाली, इंटेलिजेंट अच्छी है आप, दिमाग तेज़ है आपका, नो डाउट। और ज़बरदस्त सूर्य मरकरी, ऐसी महिलाएं अपने घर को संभालने वाली ही होती है, इसमें कहीं कोई संदेह वाली बात नहीं है। फिर देखिए एक ज़बरदस्त हार्ट लाइन, दिल की बड़ी स्ट्रांग है, ना तो बहुत इमोशनल ना रूड, हल्की फुल्की इमोशंस है बेसिकली। बाकी दोनों ही आपका मंगल ज़बरदस्त है, इंसान बहुत एनर्जेटिक, एकदम हारने वाली पर्सनैलिटी नहीं है, पराक्रम गजब का है।
और अगर आपका सिर्फ मंगल अच्छा होना तो आप प्रॉपर्टी ज़रूर बनाते हैं, आपको प्रॉपर्टी के रिगार्डिंग सुख ज़रूर मिलता है, इसमें कहीं कोई संदेह नहीं है। लोग धन दौलत ज़रूर कमाते हैं और कहीं ना कहीं ज़मीन में इन्वेस्ट करना आपके लिए फ़ायदेमंद भी रहता है। जल्दी किसी प्रकार की स्वास्थ्य की प्रॉब्लम नहीं होती, फाइनेंशियल स्टेबिलिटी भी रहती है ज़िंदगी पर, और फाइनेंस में ऐसे लोग आगे बढ़ भी लेते हैं, धीरे धीरे करके अच्छा कमा भी लेते हैं। तो बढ़िया मंगल है, ज़मीन में इन्वेस्ट करना आपके लिए अच्छा रहेगा। मस्तिष्क रेखा टूटी हुई है इस पार्टिकुलरली एज में, बयालीस से चौवालीस वर्ष के बीच में तकलीफ है, इसके उसके बाद का कोई तकलीफ नहीं है, ना उसके पहले का कोई तकलीफ था। इस एज में संभलना है, जो मैं आपको रेमेडी ज़रूर दे दूंगा। बाकी हार्ट लाइन माइंड रेखा अच्छी है, दिल दिमाग के तंदुरुस्त है, लेकिन उस एज में आप मान के चलो इंपैक्ट इसका पहले ही आना शुरू हो जाएगा। चालीस से पैंतालीस का बीच आपके लिए ठीक नहीं है, मैं उपाय दे दूंगा, निश्चिंत रहिए आप। बाकी ज़बरदस्त आपकी चंद्रमा है, जहाँ पर से पैसे के फ्लो ज़िंदगी पर अच्छी बने रहती है। कुछ यात्रा के लाइन्स हैं, यहाँ पर से कुछ यात्राएं ज़िंदगी पर दिखती है हमें, होती है। चंद्रमा अच्छी है, पैसा तो कमा ही लेते हैं, पर्सनैलिटी बड़ी अच्छी होती है, बड़ी शानदार होती है। और उसके बाद देखो एक फिशनुमा आकृति जो आकस्मिक धन लाभ को दर्शा रहा है, और यहाँ पर से एक फेट लाइन बन रही है, बहुत अच्छी नहीं है लेकिन हाँ ठीक है। कुछ एक सपोर्ट करने वाली लाइन है जो आगे चल के यात्राओं को दर्शानी है, घर से दूर का यात्रा दर्शा रहा है, कुछ यहाँ तक बनी है। भाग्य रेखा आपके तकरीबन पचास मान लो, उसके बाद भी हल्की हल्की बनते हुए नजर आ रही है, बन ही जाएगी। कुछ प्रॉपर्टी के योग अभी डेवलप कर रहे, पूरा क्लियर हुआ नहीं है। कुछ बुद्ध रेखा बन ही रही है, फिलहाल तो बहुत क्लियर हुई नहीं है, जब तक ये बनेगी नहीं तब तक इसके रिगार्डिंग कोई अच्छे फल नहीं होते। ज़बरदस्त आपका शुक्र शादी के बाद की भाग्योदय, कुछ आपका स्क्वायर है, मनी मैनेजमेंट के अच्छे लाइन से तो व्यक्ति पैसे मैनेज कर पाते हैं। इसी बीच कुछ मंगल रेखा का भी ब्रांचेस हैं। बाकी लग्जरी के लाइन है जो मध्यम स्तरीय लग्जरी को सुख को दर्शाती हैं। शुक्र बढ़िया है, शादी के बाद की ज़िंदगी अच्छी रहेगी, शादी के समय ही मून समस्या होती है। बाकी एक ज़बरदस्त आपकी मंगल पराक्रमी है, नॉर्मल टेंशन के लाइन है। बाकी मंगल रेखा अच्छी, जीवन रेखा अच्छी, आयु को हम अच्छा ही रिप्रेजेंट करते हैं, आयु को लेकर विशेष चिंता की बात नहीं है और करनी भी नहीं चाहिए, वो किसी के हाथ में नहीं है। तो ये था इनके तले का पूर्णता विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए लाइक कर दे, कमेंट कर दे, शेयर कर दे, सब्सक्राइब कर दे। अगर आप पर्सनली मेरे हस्त रेखा दिखा के सही जानकारी पाना चाहते हैं, हमारा whatsapp number डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।